क्या आप अपने शौक को बिजनेस में बदलने के अवसरों की तलाश कर रहे हैं? तो मैंने इस विडियो सीरीज में आपके पुस्तकें पढ़ने के शौक को बिजनेस में कैसे बदलें के प्रश्न का उत्तर देने का एक सकारात्मक प्रयास किया है। अगर आप किसी का समय बचा रहे हैं, तब आप सच्चे अर्थों में उसकी मदद कर रहे हैं। यह कथन उनके लिए सही बैठता है जो Audiobooks रिकॉर्ड करके दूसरों को सुनाने के लिए उपलब्ध करवाते हैं, ताकि सुनने वाले का कीमती समय बचे। अगर आप भी इसके बारे में सोच रहे हैं तो इस बिजनेस का चुनाव आपके लिए बेहतरीन चुनाव साबित होगा। आज का समय संधिकाल का समय है। इसका मतलब होता है बदलाव के बीच का समय। अगर आप अपने चारों ओर नजर दौड़ाएंगे तो आपको इस बदलाव में अवसरों की भरमार नजर आएगी। जैसे आज ऊर्जा के क्षेत्र में सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा के बढ़ते प्रभाव का बोलबाला है। वाहनों के क्षेत्र में इलेक्ट्रिक व्हीकल की मांग बढ़ रही है। तकनीक के क्षेत्र में 5G नेटवर्क और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में रोबोटिक व आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मांग बढ़ रही है। और इसी तरह Audiobooks के क्षेत्र में अवसर इस बात में है कि पाठक अब श्रोता बन रहे हैं। दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियां भारत की ओर देख ही नहीं रही है, बल्कि भारत में अपने Audiobook प्रोजेक्ट स्थापित कर चुकी है। इसका कारण स्पष्ट है कि भारत एक विविधताओं से भरा हुआ देश है। यहाँ पर आधिकारिक तौर पर 22 भाषाएं बोली जाती है। वह लगभग 780 बोलियां देश के अलग अलग क्षेत्रों में बोली जाती है, जो Audiobooks बिजनेस के लिए एक वरदान साबित हुआ है। इसी बात से हमें अंदाजा लगाना चाहिए कि Audiobooks बिजनेस की कितनी अपार संभावनाएं हमारा स्वागत करने के लिए बाहें फैलाए तैयार खड़ी है। आइए समझते हैं कि इसे अपने लिए व्यवसाय के तौर पर क्यों चुनना चाहिए, वह इस व्यवसाय में क्या संभावनाएं हैं। द टाइम्स ऑफ India के 8 अप्रैल 2018 के अंग्रेजी डिजिटल अंक में एक लेख छपा था, जिसका टाइटल था here here Indian are reading audio books. इस लेख के अनुसार Audiobook उद्योग आज 2.5 बिलियन के ई उद्योग पर भारी पड़ रहा है। आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर के प्रकाशन हाउस जैसे पेंगुइन रैंडम हाउस और हार्पर कॉलिन्स जैसे भी भारत में अपने Audiobook Recording स्टूडियो खोल चुके हैं। आज भारत में बेड टाइम स्टोरी से लेकर बिजनेस बुक्स तक ऑडियो के रूप में सुनना पसंद किया जाने लगा है। योगेश्वर दत्त, जो भारत में स्टोरी टेल के कंट्री मैनेजर हैं, वो कहते हैं कि आज लोग हर चीज़ अपनी भाषा में सुनना पसंद करते हैं। आज भारत में Storytel, Google audio books, Audible, Scribd आदि कितने ही प्लेटफॉर्म हैं जो भारतीय भाषाओं में Audiobook उपलब्ध करवा रहे हैं।
विकिपीडिया के अनुसार भारत में Audiobook का कारोबार साल 2010 में ही शुरू हो चुका था। भारत में सेल्फ हेल्प, बिजनेस, आत्म सुधार और खुद को शिक्षित करने के बारे में सबसे ज़्यादा Audiobook सुनी जा रही है। वह इनकी मांग बढ़ती जा रही है। 5 फरवरी 2018 के अंक में द वॉल स्ट्रीट जर्नल में छपे एक लेख के अनुसार अमेजन बुक के प्रिंट को कम करके Audiobook बना रहा है। इसमें कहा गया है कि यह बदलाव इसलिए आया है कि अब पाठकों की जगह श्रोताओं ने ले ली है, जो लगातार तेज गति से बढ़ती जा रही है। 27 मार्च 2018 के अपने अंक में फोर्ब्स पत्रिका ने एक ब्लॉग छापा है, जिसे एडम रो, जो पुस्तकों व Audiobook के भविष्य के बारे में लिखते हैं, उन्होंने लिखा है कि Audiobook की बढ़ती लोकप्रियता के कारण कैसे अमेरिका के प्रकाशन उद्योग भारी गिरावट का सामना कर रहा है। एसोसिएशन ऑफ अमेरिकन पब्लिशर, जो कि 1200 प्रकाशकों का एक समूह है, उसके अनुसार साल 2017 में Audiobook पब्लिकेशन की संख्या में 20 प्रतिशत बढ़ोतरी हुई, जबकि इसी समय में बुक की प्रिंट मात्र 1.5 प्रतिशत बढ़ी और ई बुक में 5.4 प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई। पत्रिका के अनुसार साल 2016 के बाद अकेले अमेरिका में Audiobooks की बिक्री 2.1 अरब यानी 2.1 बिलियन डॉलर की थी। नेक्स्ट बिग वाट ब्लॉग ने अपने एक पोस्ट भारत के बढ़ते Audiobook बाजार पर एक नज़र में लिखा है कि भारत ऑडियो की राह में बढ़ता हुआ बाजार है। इसमें Audiobooks की अपार संभावनाएँ छिपी हुई है। इस बात का अंदाजा आपको लग गया होगा कि Audiobook ही एकमात्र राह है जो श्रोताओं की बढ़ती संख्या के दम पर प्रकाशन मार्केट को लीड करने का मादा रखता है। इस बात का जिक्र बिजनेस वर्ल्ड डॉट इन के एक ब्लॉग में भी किया गया है, जिसके अनुसार Audiobooks पब्लिकेशन सेक्टर में ऑफिशियल ट्रेंड सेटर है। इसके अनुसार Audiobooks तकनीक के विकास का सही उदाहरण है। इसका विस्तार यहाँ रुकने वाला नहीं है, बल्कि यह नई खोजों के साथ आएगा। लोगों को लगता है कि Audiobook सुनना किताबों को पढ़ने के बराबर नहीं है, लेकिन यह बिल्कुल वैसे ही है, क्योंकि दोनों को एक ही मानसिक प्रक्रिया की आवश्यकता होती है। एक अध्ययन के अनुसार Audiobooks को सुनना फिल्मों या टीवी की तुलना में अधिक भावनात्मक होता है। मुझे लगता है कि मैं आपको Audiobook बिजनेस के फ्यूचर के बारे में समझा पाया हूँ। अगर आपके मन में इससे संबंधित कोई प्रश्न या सुझाव आ रहा हो तो उसे तुरंत कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, ताकि हम सब मिलकर उसे और ज़्यादा गहराई से समझ सकें व उसका उत्तर खोज सकें। अगले वीडियो में बात करेंगे कि हम Audiobook बिजनेस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। धन्यवाद। Hindi Audiobook dot com. आपका दिन शुभ हो।